Hello friends, good morning. कैसे हो सब आप? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज की हम क्लास में subject verb agreement के कुछ कंसेप्ट डिस्कस करने वाले हैं। तो देखते हैं इसमें। देखिए, जैसा कि आपको पता है कि जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब, यही subject verb agreement का कंसेप्ट होता है। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है, अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो इसके साथ में आने वाली वर्ब भी सिंगुलर होगी, ये तय है। अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो इसके साथ में आने वाली वर्ब भी कैसे होगी? प्लूरल होगी, ये कंफर्म होता है। और एक बेसिक बात और बता दूं मैं आपको कि जिस भी वर्ब के एंड में एस होता है वो सिंगुलर होती है। वर्ब का बेस फॉर्म, बेस फॉर्म हमेशा प्लूरल होता है, बेस फॉर्म हमेशा ही प्लूरल होता है। और बेस फॉर्म की जो फॉर्म होती है वो वी वन होती है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब इसमें कुछ कंसेप्ट है, जैसे जनरली हम एक दो को पढ़ लेते हैं, बाकी को नहीं पढ़ते हैं। None, none of, none of, none but, none but. None but का मीन्स होता है के अलावा। क्या मीन्स होगा? के अलावा। अब इसमें एक चीज़ ध्यान रखना, सबसे बड़ी बात क्या है कि हम जैसे मान लीजिए सभी को अगर सभी का कंसेप्ट क्लियर कर लेते हैं तो हमें तकलीफ नहीं होती है। तो नन सिंगल अगर सब्जेक्ट का काम कर रहा है तो इसके साथ जो वर्ब आएगी कैसे होगी? सिंगुलर होगी। नन ऑफ के बाद में नाउन की पोजीशन दोनों ही हो सकती है, काउंटेबल होगी तो प्लूरल होगी, वर्ब सिंगुलर होगी। नन ऑफ के बाद नाउन अनकाउंटेबल है तो वो कैसे होगी? सिंगुलर होगी। इसमें एक चीज़ ध्यान रखना <clears throat> कि एक बेसिक कंसेप्ट अब इसमें डिस्कस करते हैं। सबसे पहले कि जैसे मान लीजिए ऑफ का प्रयोग कभी भी चॉइस के सेंस में होता है, चॉइस एक से अधिक होगी तो ही की जा सकती है, अदरवाइज नहीं करेंगे। तो ये कंफर्म मानना कि नाउन प्लूरल होगा और in every condition noun countable ही होगा जब भी ऑफ का प्रयोग चॉइस के सेंस में करते हैं। अगर ऑफ का प्रयोग पोजेशन के सेंस में करते हैं, किस सेंस में करेंगे? पोजेशन के सेंस में करेंगे, तो आप समझ लो कि इसके साथ में नाउन सिंगुलर और प्लूरल दोनों ही हो सकता है, सिंगुलर भी हो सकता है और प्लूरल भी हो सकता है। तो आप बेसिक बातें ध्यान रखेंगे कि जब भी ऑफ का प्रयोग चॉइस के सेंस में किया जाता है, चॉइस कब करते हैं? जब एक से अधिक हमारे पास कोई भी चीज़ है तब चॉइस की जा सकती है। और ऑफ के, ऑफ का प्रयोग जब भी चॉइस के सेंस में किया जाएगा तो इसके बाद नाउन काउंटेबल होगी और 100% प्लूरल होगी। ऑफ का प्रयोग जब भी हम पोजेशन के सेंस में करते हैं तो इसके बाद नाउन सिंगुलर भी हो सकती है और प्लूरल भी हो सकती है। बेसिक कंसेप्ट आपको ध्यान रखना है। अब जैसे मान लीजिए दे रखा है कि नन के बाद में वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी। अगर सिंगल नन सब्जेक्ट का काम करता है तो कैसी वर्ब लेता है, सिंगुलर लेता है। ये हम देखते हैं। जैसे, जैसे मान लीजिए मैंने मेंशन किया एक example, none belong to me. None means होता है कोई नहीं, ये ध्यान रखना है। अब इसमें ये नन क्या है, सब्जेक्ट है। क्या है, सब्जेक्ट। जब नन सब्जेक्ट का काम करेगा तो इसके साथ जो वर्ब आएगी वो कैसे होगी, सिंगुलर वर्ब होगी। और एक चीज़ ध्यान रखना, सिंगुलर वर्ब कौन सी होती है कि जिस वर्ब के एंड में एस होता है वो सिंगुलर होती है। तो यहाँ बिलोंग नहीं होगा, यहाँ क्या होना चाहिए, बिलोंग्स होना चाहिए। इसमें क्या लगेगा, एस। और एक बेसिक और बात ध्यान रखनी है कि बिलोंग के बाद अगर प्रेपोजिशन यूज होता है तो हमेशा क्या यूज होता है, टू। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो नन जब भी सब्जेक्ट का काम करेगा तो इसके साथ वर्ब कैसे आएगी, सिंगुलर आएगी। अब जैसे मान लीजिए नन ऑफ दे रखा है, ये नन ऑफ के बाद नाउन कैसा है, प्लूरल है। कैसा है, प्लूरल है। क्या इसके साथ में एस सी एन आ सकता है? नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ ऑफ का प्रयोग जो हो रहा है किस सेंस में हो रहा है, चॉइस के सेंस में हो रहा है। किस सेंस में हो रहा है, चॉइस के सेंस में। तो जब भी ऑफ का प्रयोग चॉइस के सेंस में करेंगे तो इसके बाद में सिंगुलर काउंटेबल नाउन का यूज कभी भी नहीं हो सकता, ये आपको ध्यान इसमें रखना है। अब नन ऑफ के बाद नाउन काउंटेबल होगा, प्लूरल होगा, लेकिन वर्ब कैसे होगी, सिंगुलर। नन ऑफ के बाद नाउन कैसा है, अनकाउंटेबल है, तो वर्ब कैसी होगी, सिंगुलर होगी। दोनों कंडीशन में वर्ब कैसी होती है, सिंगुलर होगी। अब जैसे मान लीजिए एग्जांपल हम इसमें ले लेते हैं, यहाँ जैसे दे रखा है none of, none of girls were awarded, ये मेंशन किया हुआ है। तो इसमें एक चीज ध्यान रखना, ये नन ऑफ मेंशन है, इसके बाद ये नाउन कैसा है, प्लूरल है, लेकिन इसके बाद जो वर्ब आएगी वो कैसे होगी, सिंगुलर होनी चाहिए। ये वर नहीं हो सकता है, वर की जगह हमें किसका यूज करना चाहिए, वाज का प्रयोग इसमें कर लेना चाहिए। थर्ड सेंटेंस है, जैसे यहाँ मेंशन किया हुआ है none of experience are required for the post, ये मेंशन किया हुआ है। अब इसमें एक चीज ध्यान रखना, ये नन ऑफ है, नन ऑफ के बाद एक्सपीरियंस आपकी कैसी नाउन है, अनकाउंटेबल नाउन है। कैसी नाउन है, अनकाउंटेबल है। तो यहाँ जो वर्ब यूज होगी वो कैसे होनी चाहिए, सिंगुलर यूज होगी। कैसे होगी, सिंगुलर यूज करेंगे। यहाँ आर पॉसिबल नहीं है, यहाँ आर की जगह हम किसका यूज करेंगे, इसका प्रयोग इसमें करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे, इसका प्रयोग इसमें कर देंगे। <clears throat> ठीक है, तो इसमें एक चीज ध्यान रखना आप सबसे पहले कि जैसे मान लीजिए नन अगर डायरेक्ट सब्जेक्ट का काम कर रहा है, सिंगल नन, तो इसके साथ वर्ब कैसे आएगी, सिंगुलर। और सिंगुलर वर्ब कौन सी होती है कि जिस वर्ब के एंड में एस होता है वो कैसी होती है, सिंगुलर होगी। नन ऑफ के बाद नाउन काउंटेबल है तो प्लूरल होगी और वर्ब सिंगुलर होगी। नन ऑफ के बाद नाउन अनकाउंटेबल है, अब अनकाउंटेबल का नेचर तो एक ही होता है, ये सिंगुलर होता है तो वर्ब भी कैसा होगा, सिंगुलर होगा। नन बट के बाद में नाउन पे डिपेंड करता है कि कैसी वर्ब इसमें होने वाली है। तो देखिए इसमें फोर्थ सेंटेंस एग्जांपल देखते हैं। इसमें none but a boy are waiting for you, for you at this time, ये दिया हुआ। फिफ्थ सेंटेंस में दे रखा है none but money were given to her. अभी दोनों सेंटेंस हम देखते हैं। सबसे पहले क्या करना है हमें, जैसे यहाँ नन बट है, नन बट के बाद में नाउन कैसा है, ये आपका एस सी एन है, सिंगुलर है, तो इसके साथ जो वर्ब आएगी वो कैसे होगी, सिंगुलर होगी। यहाँ आर पॉसिबल नहीं है, इस आर की जगह हमें क्या यूज करना है, इज का यूज करना है। क्लियर है। सेकंड सेंटेंस दे रखा है, ये नन बट दिया हुआ है, नन बट के बाद में मनी कैसा नाउन है, आपका यूसीएन है, अनकाउंटेबल नाउन है। अब ये इस नाउन के अनुसार वर्ब का यूज करेंगे तो यहाँ वर्ब पॉसिबल नहीं है, इस वर्ब को कैंसिल करेंगे, इस वर्ब की जगह में किसका यूज करना चाहिए, वाज का यूज करना चाहिए। अगर इसको समराइज करते हैं तो मैं कह सकते हैं जैसे मान लीजिए none, none of, none of यहाँ दे रखा है, PCN plural verb, UCN uncountable noun. इन तीनों के बाद में हर हालत में वर्ब कैसे आ रही है? सिंगुलर, ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा, नन बट के बाद में जो वर्ब होगी वो किसके अनुसार होगी? ये डिपेंड करेगी इस नाउन के ऊपर, डिपेंड करेगी कि नाउन कैसा है। नाउन सिंगुलर है तो वर्ब भी कैसे होगी? सिंगुलर होगी। नाउन प्लूरल है तो वर्ब भी कैसे होगी? प्लूरल होगी। क्लियर है? समझ में आ गया होगा आप लोगों को। आगे बढ़ते हैं, देखो नेक्स्ट दे रखा second, the plus adjective plus plural noun, the plus adjective noun plus verb. तो इसमें एक चीज ध्यान रखना कि यहाँ जो वर्ब आएगी वो इस नाउन के अनुसार होगी। किसके अनुसार होगी? इस नाउन के अनुसार होगी। एक कंसेप्ट आपको जैसे पता है कि सिंग एडजेक्टिव क्या है। एडजेक्टिव उसे कहते हैं कि जो नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताता है उसे क्या कहते हैं? एडजेक्टिव कहते हैं, विशेषण जिसको हम कहते हैं। इसका काम क्या होता है? नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताना, ठीक है। अब इसमें एक चीज ध्यान रखना, सबसे बड़ी बात <clears throat> क्या है कि सिंगल एडजेक्टिव कभी भी सब्जेक्ट नहीं हो सकता, ये सब्जेक्ट नहीं हो सकता, ये ध्यान रखना है, ये सब्जेक्ट नहीं हो सकता है। सब्जेक्ट कब हो सकता है कि जब इससे पहले हम किसका यूज कर दे? दी का। अगर एडजेक्टिव से पहले दी का यूज कर दिया जाए तो ये सब्जेक्ट हो सकता है। अब ये क्या करता है भाई? संपूर्ण समूह का बोध करा देता है। किसका बोध कराता है? संपूर्ण समूह का बोध करवाता है। इसलिए इसके साथ में जो वर्ब आएगी वो कैसे होगी? सिंगुलर होगी, प्लूरल। संपूर्ण की बात करेंगे तो ये समझ लो कि प्लूरल होनी चाहिए। एक कंसेप्ट ये जैसे दे रखा है कि इसमें the plus adjective plus noun plus verb, तो यहाँ ये पर्टिकुलर जो वर्ब आएगा वो नाउन के अनुसार होगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे यहाँ मेंशन किया हमने the rich is exploiting the poor, these days, ये मेंशन किया हुआ है और इसमें इस पोर्शन को हमने क्या कर रखा है, अंडरलाइन किया हुआ है। ऑप्शन ए हो गया, बी है, सी है, डी है। डी में मेंशन किया हुआ है नो इम्प्रूवमेंट। यहाँ जैसे दे रखा है rich is the rich और सी दे रखा है द रिचेज और। अब इसमें एक चीज देखिए सबसे पहले कि the plus adjective, rich adjective है, इससे पहले दी का यूज भी किया गया है, तो ये सब्जेक्ट का फंक्शन कर सकता है। दी प्लस एडजेक्टिव जब भी सब्जेक्ट का फंक्शन करेगा तो ये समझ लो इसके साथ जो वर्ब आएगी वो कैसे होगी, प्लूरल होगी। यहाँ वर्ब कैसी है, सिंगुलर है, इसका मतलब ये जो पोर्शन है ये राइट नहीं है, इसमें मिस्टेक है। अगर ये राइट होता तो कौन सा ऑप्शन होता, डी ऑप्शन होता, लेकिन आपको बता दूं ये राइट नहीं है तो हम डी ऑप्शन को एलिमिनेट कर देंगे। क्लियर है? सिंगल एडजेक्टिव कभी भी सब्जेक्ट का फंक्शन नहीं कर सकता है, तो ए को भी आउट करेंगे अपन। क्लियर है? आपको बता दूं इस एडजेक्टिव में कभी भी एड ऑन एस या ई एस नहीं कर सकते। एडजेक्टिव में कभी भी एस ई एस नहीं जोड़ा जाता है, एस ई एस केवल नाउन या वर्ब में जोड़ा जा सकता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसमें सी ऑप्शन भी एलिमिनेट होगा, कौन सा ऑप्शन होगा, बी ऑप्शन। सेकेंड सेंटेंस देखते हैं इसमें, the poor man want to speak to you, speak to you ये मेंशन किया हुआ है। अब इसको अगर मान लीजिए एरर में कन्वर्ट कर लेते हैं क्वेश्चन को, ये सेक्शन ए हो गया, ये सेक्शन बी है, सी है एंड ये दे रखा है नो एरर डी ऑप्शन। सबसे बड़ी बात क्या है इसमें देखना है कि ये दी दिया हुआ है, इसके बाद पुअर क्या है, एडजेक्टिव है और मैन क्या है, नाउन है। तो यहाँ वर्ब कैसे होनी चाहिए, सिंगुलर होगी या प्लूरल होगी, प्लूरल होनी चाहिए। यहाँ जो भी वर्ब आएगी इस मैन के अकॉर्डिंग आएगी। मैन वर्ड कैसा है, सिंगुलर है, तो वर्ब भी कैसे होनी चाहिए, सिंगुलर होगी, या वांट नहीं होगा। वांट की जगह हमें किसका यूज करना चाहिए, वांट्स का यूज करना चाहिए। किसका यूज करना चाहिए, वांट्स का यूज इसमें कर लेना चाहिए। थर्ड सेंटेंस देखिए, the Experienced
And sessions advocate Happy Sharma.
experienced teachers is waiting for you, ये मेंशन किया हुआ है। तो इसमें क्या है कि जैसे ये एक्सपीरियंस्ड क्या है, एडजेक्टिव है, दी लगा हुआ है। टीचर्स क्या है, इसमें प्लूरल नाउन है। तो इसमें क्लियर हो गया कि यहाँ जो वर्ब आएगी वो कैसे होगी, प्लूरल होगी, इज नहीं होगा। इस इज की जगह हमें किसका यूज करना होगा, आर का यूज करना है। किसका यूज करना है, आर का। तो ये हमारा कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि the plus adjective, single adjective कभी भी सब्जेक्ट का फंक्शन नहीं करता है, लेकिन दी प्लस एडजेक्टिव सब्जेक्ट का फंक्शन कर सकता है। और इसके साथ वर्ब कैसे आती है, प्लूरल आती है। क्यों आती है, क्योंकि संपूर्ण समूह का बोध करवाता है। सेकंड दे रखा है the adjective, the plus adjective plus noun. तो यहाँ जो भी वर्ब आएगी वो अकॉर्डिंग टू नाउन होगी। नाउन सिंगुलर होगा तो वर्ब भी सिंगुलर होगा, और नाउन प्लूरल होगा तो वर्ब भी प्लूरल हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, ईदर नीदर ईच वन। इसका मीन्स होता है दो में से कोई एक, इसका मीन्स होता है दो में से कोई एक नहीं। ईच का मीन्स होता है प्रत्येक और इसका मीन्स होता है कोई एक। इसके साथ में यहाँ जो वर्ब आएगी वो कैसे होगी, सिंगुलर होगी। कैसे वर्ब होगी, सिंगुलर होगी। अब इसमें एक छोटा सा कंसेप्ट मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे ईदर, नीदर, ईच और वन, अगर इनके बाद में वर्ब आती है तो कैसे होगी, सिंगुलर। इस कंडीशन में ये प्रोनाउन का फंक्शन करते हैं। ईदर, नीदर, ईच एंड वन, इनके बाद नाउन यूज किया जाएगा एस सी एन, तो यहाँ वर्ब कैसा होगा? सिंगुलर होगा। इस कंडीशन में ये डिटर्मिनर का फंक्शन करते हैं। किसका फंक्शन करते हैं? डिटर्मिनर का फंक्शन करते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। अब जैसे मान लीजिए मैंने एक एग्जाम्पल कंडक्ट की इसमें, I have two books, two English book and either are on English grammar, ये मेंशन किया हुआ है। I have two English books, या इसमें बुक्स मेंशन कर लेते हैं। I have two books and either are on english grammar. अब इसमें एक चीज़ देखिए सबसे पहले कि यहाँ आइदर जो दिया हुआ है किस सेंस में आ रहा है? प्रोनाउन के सेंस में यूज किया गया है। किस सेंस में? प्रोनाउन के सेंस में यूज किया गया है। इसके साथ जो यहाँ वर्ब यूज होनी है वो कैसे होनी चाहिए? सिंगुलर यूज होनी चाहिए, आर पॉसिबल नहीं है। इस आर की जगह हमें किसका यूज करना चाहिए? इसका यूज कर लेना चाहिए। किसका यूज करेंगे? इसका। सेकंड सेंटेंस, सेकंड सेंटेंस लेते हैं। जैसे मान लीजिए <clears throat> यहाँ जब मेंशन किया हुआ है either boy need to pay attention his studies, ये मेंशन किया हुआ है। अब इसके साथ में ये नाउन कैसा आएगा? सिंगुलर है। वर्ब भी कैसा होना चाहिए? सिंगुलर हो गया, नीड नहीं होगा, या नीड की जगह हमें किसका यूज करना चाहिए?
नीड्स का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे? नीड्स का यूज इसमें करेंगे। तो आपको ध्यान रखना है ईदर नीदर ईच वन ये प्रोनाउन का फंक्शन भी कर सकते हैं और ये डिटरमिनेंट का फंक्शन भी करते हैं। इनके साथ में जो वर्ब होगी वो कैसे होगी? सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाएगा? सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट मैनी, इसमें एक चीज और एड ऑन कर, कर सकते हैं अपन <clears throat> कि इनके बाद अगर ऑफ आ जाता है, जैसे मान लीजिए ईदर नीदर ईच एंड वन, अगर यहाँ इसके बाद में ऑफ आता है तो नाउन प्लूरल होगा और वर्ब क्या होगी, यहाँ सिंगुलर होगी। इनके बाद वर्ब कैसे हो जाएगी, सिंगुलर होगी, ध्यान रखना है। इसमें चीज ध्यान रखनी है अपन को कि यहाँ ईदर नीदर ईच वन के बाद में ऑफ आता है तो इसके बाद नाउन कैसा होगा, प्लूरल होगा, लेकिन वर्ब कैसे होगी, सिंगुलर होगी। ये भी कंसेप्ट इसमें लागू होता है। अब नेक्स्ट क्या है, जैसे मैनी के बाद नाउन वर्ब कैसा है, प्लूरल है। मैनी के बाद नाउन कैसा है, प्लूरल है, वर्ब भी प्लूरल है। मैनी ऑफ के बाद नाउन प्लूरल है, वर्ब भी प्लूरल है। ए ग्रेट मैनी, ए गुड मैनी के बाद नाउन प्लूरल है, वर्ब भी कैसा है, प्लूरल है। मैनी के बाद में ए एन के बाद में सिंगुलर नाउन और सिंगुलर वर्ब। अब इसमें एक चीज़ ध्यान रखना, सबसे बड़ी बात क्या है, इसका जो कंसेप्ट होता है, जैसे मान लीजिए हमने, मैंने एक सेंटेंस लिखा, many programs which is, is being broadcast on the TV are very interesting these days.
काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, और इस क्वेश्चन को जैसे हम सेंटेंस इंप्रूवमेंट में ही डिस्कस करेंगे। यहाँ देखिए option A, option B, C and D. D में मेंशन किया हुआ है नो इम्प्रूवमेंट, क्लियर है। ऑप्शन ए में दे रखा है program which is being is being telecast on TV, ठीक है। बी ऑप्शन में है यहाँ programs which are being telecasted on TV. C option mention करते हैं इसमें programs which are being telecast on TV. सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट इसका क्या है ये इस क्वेश्चन का, देखो सबसे बड़ी बात तो यह है, आपको इसमें बेसिक चीज़ें ध्यान रखनी है। <clears throat> कभी भी ऑन द टीवी नहीं हो सकता है, यानी टीवी से पहले कभी भी आर्टिकल दी का यूज नहीं होता है। ऑन द रेडियो ये राइट हो सकता है या दी का यूज हो सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जिन भी वर्ब के अंत में कास्ट होता है उसकी तीनों फॉर्म सेम होती है। जिस भी वर्ब के अंत में कास्ट होता है उसकी तीनों फॉर्म कैसे होती है, सेम होती है, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट, टेलीकास्ट का प्रयोग टीवी के लिए होता है और ब्रॉडकास्ट का प्रयोग रेडियो के लिए होता है। ये बेसिक बातें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। सबसे बड़ी बात इसमें एक और चीज़ ध्यान रखना, कभी भी हु विच डेट, ये आरपी है, रिलेटिव प्रोनाउन है। यहाँ जो भी वर्ब आएगी वो यहाँ आने वाले वर्ड के अनुसार आएगी। ये वर्ड अगर सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर होगी, और अगर ये वर्ड प्लूरल है तो वर्ब भी क्या होगी, प्लूरल होगी, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन को चेक करते हैं। जैसे मैनी की रिक्वायरमेंट क्या होती है कि इसके बाद नाउन कैसा होना चाहिए, प्लूरल प्रोग्राम्स दे रखा है। विच आपका आरपी हो गया, is being broadcasted, broadcast on the TV, तो ऑन द टीवी नहीं होगा, एक पॉइंट ये मिस्टेक होने का। दूसरा, यहाँ जो भी वर्ब आएगी वो कैसे होनी चाहिए, प्लूरल होनी चाहिए थी, इसमें इज दे रखा है और ब्रॉडकास्ट का प्रयोग रेडियो के लिए होता है। तीन चार पॉइंट ऐसे जिसके आधार पे इसको हम कैंसिल करेंगे। तो इसमें डी ऑप्शन क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया। ए ऑप्शन एलिमिनेट करने का कारण क्या है कि मैनी के बाद जो नाउन होती है वो कैसे होती है, प्लूरल होती है, इसमें सिंगुलर है, इसको इसका आधार पे कैंसिल कर देंगे। इसमें बी ऑप्शन में programs which are being telecasted, मैंने आपको बताया कि जिस भी वर्ब के अंत में कास्ट होता है उसमें कभी भी ईडी नहीं लगता, उसकी तीनों फॉर्म कैसी होती है, एक जैसी होती है। तो इसमें बी ऑप्शन भी एलिमिनेट कर देंगे, कैंसिल हो गया। कौन सा ऑप्शन होना चाहिए, सी ऑप्शन। तो देखो इसमें कुछ बेसिक बातें आपको ध्यान रखनी है इस क्वेश्चन को सोल्व करते समय। रिलेटिव प्रोनाउन होता है हु विच डेट, इसको बोलते हैं रिलेटिव प्रोनाउन और शॉर्ट में बोलते हैं आरपी। इनके बाद जो भी वर्ब आएगी वो इससे पहले आए हुए वर्ड के अनुसार आती है। वर्ड अगर सिंगुलर है तो वर्ब भी कैसा होगा, सिंगुलर होगा, और वर्ड प्लूरल है तो वर्ब भी कैसा होगा, प्लूरल होता है। दूसरा, ऑन द रेडियो राइट हो सकता है, ऑन द टीवी नहीं होता। टीवी से पहले कभी भी दी नहीं लगता है। जिस भी वर्ब के अंत में कास्ट होती है उसकी तीनों फॉर्म एक जैसी होती है, ये आपको ध्यान रखना है। टेलीकास्ट का प्रयोग टीवी के लिए किया जाता है और ब्रॉडकास्ट का प्रयोग रेडियो के लिए किया जाता है। क्लियर है? और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसमें। अब पिछला जो क्वेश्चन है उसका मैं एक एग्जांपल यहाँ सेट कर देता हूँ। <clears throat> दो एग्जांपल मुझे सेट करने हैं, मैं यहाँ कर देता हूँ। इसमें यहाँ स्पेस नहीं था। जैसे मान लीजिए a great many, a great many boys was declared successful, successful last year.
ये मेंशन किया हुआ है। सेक्शन ये हो गया, बी सेक्शन है एंड ये सी सेक्शन है एंड नो एरर ये डी सेक्शन है। सेकंड सेंटेंस यहाँ जैसे दे रखा है, ये मैनी स्टूडेंट, ये many student wants to meet you, meet you now. Section A हो गया, बी है एंड सी है एंड ये दे रखा है नो रेडी ऑप्शन। आप सबसे पहले इसमें जान लो कि ए ग्रेट मैनी, ए ग्रेट मैनी एक ऐसा फ्रेज है जो कैसे नाउन लेता है, प्लूरल बॉयज, लेकिन इसके बाद में जो वर्ब आएगी वो कैसे होगी, प्लूरल होगी या वाज पॉसिबल नहीं है। इस वाज की जगह हमें किसका यूज करना चाहिए, वर का। क्लियर है, बी सेक्शन में प्रॉब्लम हो जाएगी। आपको ध्यान रखना है कि जैसे मैनी से पहले कभी भी इंडेफिनेट आर्टिकल नहीं आ सकता है, कि इंडेफिनेट आर्टिकल का मीन्स क्या होता है, वन होता है। क्या होता है, वन होता है, और वन के बाद में कहीं नहीं हो सकते। तो ये ध्यान रखना है कि ये जो सीक्वेंस है वो गलत है। यहाँ क्या होना चाहिए, इस प्रकार से सीक्वेंस होना चाहिए था इसमें मैनी ए, और इसके बाद जो नाउन आएगा कैसा होगा, सिंगुलर काउंटेबल होगा। है सिंगुलर काउंटेबल, कोई इशू नहीं है। वांट्स वर्ब सिंगुलर है, टू मीट you दे रखा है। तो प्रॉब्लम किस पार्ट में होगी, ए पार्ट में। इंडेफिनेट आर्टिकल का प्रयोग कभी भी मैनी से पहले नहीं किया जाएगा, इसके बाद हो सकता है। इसके बाद नाउन और वर्ब दोनों कैसी होती है, सिंगुलर होती है। क्लियर है। अब देखो इसमें it plus singular verb plus, plus noun या प्रोनाउन, इसमें ध्यान रखना है कि यहाँ जो वर्ब आ रहा है वो इसके अनुसार आ रहा है, ये किसी भी मूड में हो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे मान लीजिए यहाँ ये जैसे it plus singular verb noun pronoun ये दिया हुआ है, यहाँ ये आरपी हो गया, रिलेटिव प्रोनाउन हो गया, तो यहाँ जो भी वर्ब आएगा वो इस फ्रेज के अनुसार होगा, ये किस कंडीशन में है उसके अनुसार वर्ब का प्रयोग किया जाएगा। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल दिया हुआ है फर्स्ट, It are it are raining heavily now, mention किया हुआ है। सेकंड सेंटेंस है it is me who want to meet you, ये मेंशन किया हुआ है। सेक्शन क्या है, ये सेक्शन ए हो गया, ये सेक्शन बी है एंड ये सेक्शन सी दिया हुआ है एंड ये नोवर डी ऑप्शन है। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट इसमें देखना क्या है कि जैसे इट अगर सब्जेक्ट का फंक्शन करता है तो वर्ब कैसे आनी चाहिए, सिंगुलर आएगी या प्लूरल आएगी, ये बताइए। तो इट जब भी सब्जेक्ट का फंक्शन करेगा तो इसके साथ जो वर्ब आता है वो कैसा होता है, सिंगुलर होता है। यहाँ आर पॉसिबल नहीं है, यहाँ जो भी वर्ब आएगा वो कैसा होगा, सिंगुलर होगा, इज। सेकंड सेंटेंस जो दे रखा है it is me who want to meet you, ये दे रखा है। आपको एक बेसिक बात और बता देता हूँ, टू बी, टू बी का जो मीन्स होता है इसमें जो वर्ब आएगी is am are was were, क्या होगा, is am are was were. और टू बी के बाद में बात करें कौन सा केस आएगा, सब्जेक्टिव या ऑब्जेक्टिव केस। तो बिल्कुल बेसिक ध्यान रखना, टू बी के बाद में कभी भी ऑब्जेक्टिव केस नहीं आता, क्या आता है, सब्जेक्टिव केस आता है। कौन सा केस आएगा, सब्जेक्टिव केस आता है, ऑब्जेक्टिव केस नहीं आता। टू बी के बाद में कभी भी क्या आएगा, सब्जेक्टिव केस आता है, ऑब्जेक्टिव केस नहीं आता है। कौन सा नहीं आएगा, ऑब्जेक्टिव केस नहीं आएगा। अब यहाँ एक चीज ध्यान रखना कि जैसे ये दे रखा it is me who want, भाई ये टू बी का ही एक पार्ट है तो यहाँ ऑब्जेक्टिव केस नहीं आना चाहिए। यहाँ क्या नहीं आएगा, ऑब्जेक्टिव केस नहीं आएगा, यहाँ क्या आना चाहिए, सब्जेक्टिव केस आई होगा। क्या होगा, आई। दूसरी बात ये ध्यान रखना, ये आरपी है, क्या है, आरपी है, रिलेटिव प्रोनाउन है। तो इसके बाद यहाँ जो भी वर्ब आएगा वो किसके अनुसार होगा, आई के अनुसार होगा। आई की रिक्वायरमेंट क्या होती है, प्लूरल वर्ब होगी तो we one plural ही होता है, कोई इशू नहीं है। प्रॉब्लम किस पार्ट में होगी, बी पार्ट में प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसमें आपको ध्यान रखना टू बी, टू बी को ओपन करते हैं तो क्या क्या आता है, is M R was were आता है, और is M R was were के बाद में सब्जेक्टिव केस का यूज किया जाता है, ऑब्जेक्टिव केस का नहीं किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट इसमें सिक्स नंबर पे देखा है, सब्जेक्ट वन है ये और ये सब्जेक्ट टू है। ये कंजक्शन है, एज वेल एज है, एंड नॉट है, नॉट लेस देन है, like, unlike, with, along with, led by, together with, in addition to, rather than, dominated by, ruled by, governed by, besides and except, ये दिए हुए हैं। जब भी दो कंजंक्शन अगर इनसे जुड़े हुए हैं तो वर्ब हमेशा किसके अनुसार आती है? अकॉर्डिंग टू फर्स्ट सब्जेक्ट के अनुसार आती है। और subject verb agreement का सबसे इंपॉर्टेंट रूल होता है, कई बार इसके क्वेश्चंस आते रहते हैं। देखिए फर्स्ट एग्जांपल इसमें देखते हैं। जैसे मान लीजिए Rohit as well as his brothers are preparing for competitive exams now. एक सेंटेंस दे रखा है, सेम सेंटेंस और ले लेते हैं। कॉम्पिटिटिव स्पेलिंग <clears throat> इसमें दे रखा है जैसे Rohit and his brothers is preparing for competitive exams now, ये मेंशन किया हुआ, ठीक है। अब इसमें देखना एक चीज ध्यान रखना, एज वेल एज और एंड, इन दोनों का मीन्स ही क्या होता है? और होता है, और दोनों ही कंजंक्शन है। लेकिन डिफरेंस ये है कि अगर इससे दो सब्जेक्ट जुड़े हुए हैं तो वर्ब किसके अनुसार आएगा? फर्स्ट सब्जेक्ट के अनुसार। इसके बाद वर्ब कैसा आता है? प्लूरल आता है। डिफरेंस दोनों का ये हो गया। जैसे एज वेल एज और एंड दोनों का हिंदी अर्थ तो और ही होता है, लेकिन अगर दो सब्जेक्ट अगर एज वेल एज से जुड़े हुए हैं तो वर्ब का प्रयोग किसके अनुसार किया जाता है? फर्स्ट सब्जेक्ट के अनुसार। फर्स्ट सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो वर्ब भी सिंगुलर होगा, और फर्स्ट सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो वर्ब भी क्या हो जाएगा? प्लूरल होगा। अगर एंड से जुड़े हुए हैं तो दो सब्जेक्ट वर्ब क्या होते हैं? प्लूरल होते हैं। अब यहाँ एक चीज़ देखना, Rohit as well as his brothers, एक सब्जेक्ट कौन सा है? सब्जेक्ट वन कौन सा हो गया? ए। ये कौन सा हो गया? सब्जेक्ट टू हो गया। तो यहाँ जो वर्ब आएगा वो किसके अनुसार आएगा? रोहित के अनुसार। रोहित कैसा है? सिंगुलर है। रोहित कैसा है? सिंगुलर है। तो वर्ब भी कैसा होना चाहिए? सिंगुलर होगा। तो सिंपल सी बात है कि यहाँ आर नहीं हो सकता है, इस आर को हम कैंसिल करेंगे, इस आर की जगह किसका यूज करना चाहिए हमें? इज का प्रयोग करना चाहिए। किसका प्रयोग करना चाहिए? इज का। सेकंड सेंटेंस दे रखा है Rohit and his brothers is preparing for competitive exams now दे रखा है। इसमें सब्जेक्ट एक रोहित है, his brothers है, दोनों किससे कनेक्ट हो रहे हैं? एंड से। तो इसके बाद जो वर्ब आएगी वो कैसे होनी चाहिए? प्लूरल होनी चाहिए, इज नहीं होगा। इसकी जगह हमें किसका प्रयोग करना चाहिए? आर का प्रयोग कर देना चाहिए। किसका प्रयोग करना चाहिए? आर का। तो आपने देखा कि इसमें कंजंक्शन का कैसा रोल है, किस तरीके से कंजंक्शन यूज हो रहे हैं। देखो नेक्स्ट, देखिए थर्ड एग्जाम्पल इसमें देखते हैं आगे अपन। <clears throat> The captain along with his soldiers were injured in the car accident last week. तो इस सेंटेंस में जैसे मान लीजिए ये सेक्शन, ये मेंशन है, बी है, सी है एंड नो डी ऑप्शन। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है इसमें? The captain along with his soldiers were injured in the car accident last week. तो इसमें सब्जेक्ट फर्स्ट कौन सा है? The captain है। सेकंड कौन सा है? His soldiers है। ये कैसा है? प्लूरल है। ये एस टू है और ये एस वन है। ये कैसा है? सिंगुलर है और ये कैसा है? प्लूरल है। तो इसमें एक चीज़ ध्यान रखना कि यहाँ जो वर्ब आएगी वो किसके अनुसार आएगी? एस वन के अनुसार आएगी, सब्जेक्ट वन के अनुसार आएगी। और सब्जेक्ट वन कैसा है? सिंगुलर है, तो वर्ब भी कैसा होगा? सिंगुलर होगा। यहाँ वर्ब पॉसिबल नहीं है, इस वर्ब को कैंसिल करेंगे। वर्ब की जगह हमें किसका यूज करना चाहिए? वाज का प्रयोग करेंगे। ठीक है, फोर्थ सेंटेंस ले लेते हैं। जैसे मान लीजिए Amit ex except his friends are interested in helping you, ये मेंशन किया हुआ है। सेक्शन ए हो गया, ये सेक्शन बी है एंड सी है और ये दिया हुआ डी ऑप्शन। तो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट इसमें क्या है कि जैसे यहाँ एस वन कौन सा है, एस वन है, हिज फ्रेंड्स कौन सा है, एस टू है, दोनों किससे कनेक्ट हो रहे हैं, एक्सेप्ट से। तो वर्ब का यूज किसके अनुसार किया जाएगा, फर्स्ट के अनुसार, एस वन के अनुसार करेंगे। एस वन का means first subject, S two का means second subject. First subject क्या है इसमें, अमित है, तो अमित के अनुसार वर्ब कैसे आएगी, सिंगुलर होगी। आर की जगह हमें किसका यूज करना चाहिए, इसका यूज करना चाहिए। तो प्रॉब्लम किस पार्ट में होगी, सी पार्ट में प्रॉब्लम हो जाएगी। आंसर हमारा सी हो जाएगा। रूल नंबर सेवन दे रखा है nothing but except noun plus verb. देखो इसमें नाउन सिंगुलर हो या प्लूरल कुछ भी हो सकता है, लेकिन वर्ब इन एवरी कंडीशन कैसा होगा, सिंगुलर होगा, ये आपको ध्यान रखना। नथिंग बट या नथिंग एक्सेप्ट के बाद नाउन सिंगुलर या प्लूरल कोई सा भी हो, लेकिन वर्ब इन एवरी कंडीशन कैसा होगा, सिंगुलर होगा, ये आपको देखना है। जैसे एग्जाम्पल इसमें देखते हैं, nothing but tea were serve to us, serve to us ये मेंशन किया हुआ है। सेकंड सेंटेंस दे रखा है nothing but boys are waiting for you at this moment.
इसमें देखिए सबसे पहले नथिंग बट, इसके बाद टी कैसी नाउन है, यूसी है। कैसी है? यूसी है। अब यहाँ जो वर्ब आएगी वो कैसी होगी? सिंगुलर होगी। मैंने बताया नथिंग बट के बाद नाउन सिंगुलर हो या प्लूरल, वर्ब हमेशा कैसा होता है? सिंगुलर होता है। यहाँ वर्ब पॉसिबल नहीं है, इस वर्ब की जगह हमें किसका यूज करना चाहिए? वाज का। सेकंड सेंटेंस दे रखा nothing but boys are waiting for you at this moment. इसके बाद नाउन कैसा है? प्लूरल है। लेकिन कंसेप्ट आपको पता है कि नथिंग बट के बाद में जो वर्ब आएगा वो कैसा होगा? सिंगुलर होगा। यहाँ आर पॉसिबल नहीं है, इस आर की जगह हमें किसका यूज करना चाहिए? इसका प्रयोग यहाँ कर लेना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट है कि जैसे बॉडी वन थिंग, जिस भी वर्ड के अंत में बॉडी वन थिंग होगा उसके बाद वर्ब कैसा होगा? सिंगुलर होगा। कैसा होगा? सिंगुलर। ये क्लियर है। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं इसमें अपन। First, everybody know you, first sentence. Second sentence है everyone are fond of having good meal. Third sentence इसमें मेंशन किया है nothing are impossible these days. इसमें देखिए सबसे पहले जैसे कि मैं पता है कि जैसे जिस भी वर्ड के अंत में बॉडी वन और थिंग होगा उसके बाद वर्ब कैसा होता है? सिंगुलर होगा। यहाँ क्या मेंशन किया हुआ है? नो। एवरीबॉडी के बाद में जो वर्ब आएगी वो कैसे होगी? सिंगुलर होगी। या नो पॉसिबल नहीं है, इस नो की जगह हमें यूज करना चाहिए नोज। क्लियर है? Everyone are fond of having good meal ये दे रखा है। तो इसमें एक चीज ध्यान रखना कि यहाँ जो वर्ब आएगी वो कैसे होगी? सिंगुलर होगी। आर पॉसिबल नहीं है, इस आर की जगह किसका यूज करेंगे? इसका यूज करेंगे। नथिंग में T H I N G दे रखा है तो ये भी सिंगुलर होगा। इसके बाद आने वाली वर्ब क्या होगी? सिंगुलर होगी। लेकिन इसमें एक कंसेप्ट ध्यान रखना, एक कंसेप्ट और चीज़ का ध्यान रखेंगे अपन। जैसे यहाँ एक मेंशन किया हुआ है, जैसे मान लीजिए everybody likes you, और यहाँ मेंशन किया हुआ है जैसे doesn't he, doesn't he. Fifth sentence है इसमें जैसे everything is okay aren't they, ये मेंशन किया हुआ। तो इसका एक कंसेप्ट होता है कि जैसे बॉडी क्वेश्चन टैग अगर इसमें ऐड हो जाता है, क्वेश्चन टैग हो जाता है, तो बॉडी और वन के लिए हम किसका यूज करेंगे, दे का। आपको पता है कि थिंग के लिए हम किसका यूज करेंगे क्वेश्चन टैग में, इट का। ये हम टॉपिक में पढ़ेंगे डिटेल। वैसे क्वेश्चन टैग में अगर कोई सिंपल सेंटेंस, सेंटेंस के साथ अगर क्वेश्चन टैग ऐड ऑन कर दिया जाता है तो आपको ये ध्यान रखना है कि बॉडी और वन के लिए क्वेश्चन टैग में हम दे का यूज करते हैं और थिंक के लिए किसका यूज करेंगे, इट का। अब दे के साथ तो वर्ब प्लूरल आएगी और इट के साथ वर्ब कैसे आएगी, सिंगुलर आएगी। डिटेल हम टॉपिक में पढ़ेंगे। तो यहाँ एवरीबॉडी लाइक्स यू, अब देखो यहाँ देखेंगे आप जैसे बॉडी है तो वर्ब क्या है, सिंगुलर है, कोई इश्यू नहीं है, लेकिन ये क्वेश्चन टैग का पार्ट हो गया। क्वेश्चन टैग का पार्ट हो गया तो यहाँ ही नहीं हो सकता, यहाँ क्या होना चाहिए, दे होना चाहिए, और दे के साथ वर्ब क्या होगी, प्लूरल होगी, डजेंट नहीं होगा। यहाँ क्या होना चाहिए था, डोंट होना चाहिए, डोंट यूज इसमें हम करेंगे, डोंट दे होगा। एवरीथिंग इज ओके तो वर्ब क्या है, सिंगुलर है, लेकिन आपको पता है कि थिंक के लिए हम दे का यूज नहीं करते हैं, किसका यूज करेंगे, इट का, और इट के साथ जो वर्ब आएगी वो क्या होगी, इजेंट होगी, आरएंट नहीं होगी। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, noun pronoun preposition, noun pronoun verb. देखो ये प्रेपोजिशन वर्ड है, क्लियर है। इससे पहले फर्स्ट नाउन प्रोनाउन है और सेकंड नाउन प्रोनाउन है। एक बेसिक बात ध्यान रखना, प्रेपोजिशन जो वर्ड है इसके बाद या तो नाउन हो सकता है या प्रोनाउन होगा या V one plus I N G होगा, जिसको वर्बल नाउन कहते हैं। अब इनका केस क्या होगा ध्यान रखना, सब्जेक्टिव केस होगा या ऑब्जेक्टिव केस होगा, ये आपको जानना है। तो मैं आपको बता दूं कि प्रेपोजिशन के बाद में कभी भी सब्जेक्टिव केस नहीं होगा, वो क्या होगा, ऑब्जेक्टिव केस होगा।
ये प्रेपोजिशन के बाद क्या हो गया, ऑब्जेक्टिव केस हो गया। तो क्या ऑब्जेक्टिव केस के, केस के अनुसार वर्ब आ सकता है क्या? नहीं आएगा। ये कौन सा केस हो गया, सब्जेक्टिव केस हो गया। तो जो वर्ब आएगा वो किसके अनुसार आएगा, सब्जेक्टिव केस के अनुसार आएगा। सब्जेक्टिव केस कैसा है उसके अनुसार वर्ब होगी, सिंगुलर होगा तो वर्ब भी सिंगुलर हो जाएगी, सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो वर्ब भी प्लूरल होगी। यही कंसेप्ट इसमें लागू होगा, ठीक है ना भाई। अब यहाँ क्या जैसे दे रखा है, ये कंसेप्ट एग्जाम्पल इसका ले लेते हैं अपन। यहाँ जैसे दे रखा है ही, ही विद, पहला एग्जाम्पल जैसे इसमें देख लो, <clears throat> हीज या I am sitting with she at this moment, यहाँ दिया हुआ है। अब इसमें एक चीज ध्यान रखना, सबसे पहली बात तो ध्यान रखेंगे कि विद इसमें क्या है, प्रेपोजिशन है। क्या है, प्रेपोजिशन है। प्रेपोजिशन के बाद प्रोनाउन किस केस में आना चाहिए, किस केस में आएगा, ऑब्जेक्टिव केस में आएगा, सब्जेक्टिव केस में हो नहीं सकता है। तो यहाँ क्या नहीं होगा, सी नहीं होगा। सी की जगह हमें किसका यूज करना चाहिए, हर का यूज कर लेना चाहिए, ठीक है। अब इसमें सेकंड सेंटेंस जैसे देखते हैं, he shared his money among we, ये मेंशन किया हुआ है। तो इसमें देखिए सबसे पहले he shared his money among us, तो अमोंग क्या है, ये प्रेपोजिशन है। अमोंग क्या है, प्रेपोजिशन है। अब प्रेपोजिशन है तो ये तो पता है कि यहाँ we possible नहीं है, वी की जगह हमें किसका यूज करना चाहिए, अस का। ये तो होगी इसके बाद सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव्स वाली बात। थर्ड नंबर पे दे रखा है he with his friends are planning to visit to Mount Abu, इस प्रकार से मेंशन किया हुआ। अब इसमें ध्यान रखना ये विद है, ये किसका काम कर रहा है, या कंजंक्शन का भी है और प्रेपोजिशन भी है। तो इस कंडीशन में यहाँ जो भी वर्ब आएगी वो his friends के अनुसार नहीं होगी, वो किसके अनुसार होगी, ही के अनुसार होगी। और ही के अनुसार जो वर्ब लेंगे हम कैसे लेंगे, सिंगुलर लेंगे, आर नहीं होगी। इस आर की जगह किसका यूज करना चाहिए, इसका। तो इसमें दो तीन कंसेप्ट आपको ध्यान रखना है। प्रेपोजिशन के बाद में या तो नाउन होगा, प्रोनाउन होगा, या V one plus I N G को, जिसको वर्बल नाउन कहते हैं। ये सब्जेक्टिव केस में नहीं होता, किस केस में होता है, ऑब्जेक्टिव केस में होता है, कंफर्म है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, यहाँ जैसे दे रखा है एवरी, एवरी का मीन्स प्रत्येक होता है, इसके बाद सिंगुलर नाउन है, सिंगुलर नाउन है, यानी दो सिंगुलर नाउन एंड से कनेक्टर, उनसे पहले एवरी का प्रयोग किया गया तो वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी। या दो से अधिक सिंगुलर नाउन एंड से कनेक्ट हो रखी है और उनसे पहले एवरी है तो वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी। दो सिंगुलर नाउन एंड से कनेक्ट है और उससे पहले ईच का प्रयोग किया गया तो वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी। ईच एंड एवरी के बाद नाउन कैसा है, सिंगुलर है, तो वर्ब भी कैसे होगी, सिंगुलर होगी। तो आप ये कंसेप्ट मान के चलो कि ईच एवरी के बाद में नाउन भी सिंगुलर होगा और वर्ब भी क्या होगा, सिंगुलर होगा। अब जैसे देखिए कैसे <clears throat> यहाँ जैसे मेंशन किया हुआ है every boy and girl are to turn up for practice. Second sentence दे रखा है each participants, participants will be awarded for his best performance. And third sentence है each and every mother praise her child, ये मेंशन किया हुआ। तो सबसे बड़ी बात यह है, क्या है, ये क्या दे रखा है, एवरी बॉय एंड गर्ल, ये दोनों क्या है, एस सी एन है, ये भी एस सी एन है, एंड से कनेक्ट है, इनसे पहले एवरी का प्रयोग किया गया है। तो यहाँ जो भी वर्ब यूज करेंगे वो कैसे होगी, सिंगुलर होगी, आर पॉसिबल नहीं है, आर को कैंसिल करेंगे, आर की जगह किसका यूज करेंगे, इसका। सेकंड दे रखा है ईच पार्टिसिपेंट्स, तो ईच एवरी के बाद नाउन कैसा होता है, सिंगुलर होगा। Will will be awarded, ये राइट है, कोई इशू नहीं है, his best for his best performance. Each and every के बाद नाउन कैसा है, सिंगुलर है, तो वर्ब भी कैसा होना चाहिए, सिंगुलर होगा, प्रेज नहीं होगा। प्रेज की जगह किसका करेंगे, इसमें एस लग जाएगा, सिंगुलर वर्ब इसमें कनेक्ट हम करेंगे, ठीक है। तो each every, each and every के बाद में नाउन कैसा होगा, सिंगुलर होगा, और वर्ब भी कैसा होता है, सिंगुलर होता है, ठीक है दोस्तों। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.